15 चैनवरी का इंडियन एक्स्प्रिस डिसकस कर रहे हैं तो यहां पर फॉर्स न्यूज है तो बेसिकली सुप्रीम पूर्ट ने कमिटी बनाई थी फार्मस और गवर्मेंट के बीच में कंसल्टेशन कराने के लिए तो अब जो सुप्रीम पूर्ट ने कमिटी बनाई थी उसम जो भी कमिटी बनाई गई है बैतो सुप्रीम कोट उनका बिसिकली यह कहना है यह जो लोग कमिटी में यह प्रो गवर्मेंट है और इन्होंने हमेशा से यह जो फार्म लॉज उनको बैक किया है ठीक है हम नेक्स्ट नीज पर शलते हैं यहां पर है फाइनस नीती हैट रेस स्ट्रेट फ्लेक्स बिफोर अडानी क्लीन स्वीप उफ सिक्स एयर बोट तो बैसिकली यहां पर दिक्कत क्या है चो कॉंपिशन कमिशन अफ इंडिया है वो यह देखते कि कहीं किसी एक ही कंपनी के मोनापली तो नहीं हो रही है तो उसको दूर करने के लिए क्लिए स्ट्रेट अर्वियू अव और अफॉर फॉर थे तो यहां पर देखा जा रहा है कि जो पॉब्लिक प्राइवेट लिगल कॉंट्रेक्ट्ट्स है कहीं उसका मोनापली तो नहीं हो रही है ब्रजील पहला इसा देश बनके है जो इंडिया की वेक्सीन को इंपर कर रहा है त तो especially equipped aircraft from Brazil is expected to land in Mumbai over the weekend to collect 2 million doses of the vaccine to mark the first such export from the country, ठीक है, हम next page पर चलते है, यहां पर भाही वाली बात Competition Commission of India की, की वो यह बेसिकली एंशोर कर रहा है कि enough number of players होने चाहिए ता कि कि किसी की monopoly ना हो, तो there are enough players who are able to participate in the award of concessions, the policy of the government is to make the economy more efficient and in that process what CCI can do is look at whether the dominance is abused or not, तो basically Competition Commission of EA देखेगा कि कोई भी ऐसी company तो नहीं है जो अपनी dominance को abuse कर रही है, अगर abuse of dominance होगा, तो CCI can take action again under section 4 of the Competition Act, बस आपको Competition Commission के गवने में कुछ चीज़े बता हो पता होनी चीज़े कि statutory body यह कौन से बनी बस इसके वार में थोड़ा याद होना चाहिए, बाकि इस 15th January को Army Day मनाया जाता है, अब क्यों Army Day मनाया जाता है, अब क्यों Army Day मनाया जाता है तो यहाँ पर, Army Day is celebrated to commemorate the occasion when the then Lieutenant General केम करिया पट्टु कोवर इस Commander-in-Chief of the Indian Army on January 15, 1949 from General Sir Francis Butcher, the last British Commander-in-Chief of the British Indian Army, तो basically British Indian Army की जो Commander-in-Chief थे, उनसे जो Lieutenant बने उसके बाद तो इंडियन बने, वो थे General K.M. करिया पट्टु इस लिए उस लिए अर्मीडे मनाया जाता है, इस बार यह 73rd Army Day है, तो on January 15, India celebrates Army Day in memory of its valiant sons of the motherland and their triumphant achievements and service of the nation, तो यह इस बार 73rd Army Day मनाया जा रहा है, तो Army Day basically बोल सकते है, Army Day marks the transfer of power from British to independent India, ठीक है, अब इस पर सोलते हैं, यहाँ पर क्याया कुछ news important है, यहाँ पर से कुछ important है, यहाँ पर से कुछ important है, यह इस पर विसे बिए आर्टिकल भी आए कि farmer and government में कैसे trust deficit है, आगे चलते हैं, यहाँ पर यह news थी, कि यह जो है, six months after C.M. Amrindar promised help, तो इस इस इंसान ने दो gold medal जीते थे, तो एक gold medal पर सरकार इसको 15 लाग रुपए दे ली थे, तो basically 2 gold medal के चलते हैं, इसको 30 लाग रुपए मिलने वाले थे, लेकिन सरकार ने इसको 30 लाग रुपए दिये नहीं थे, और यह physically disabled था, उसके कारण इसको पैसे नहीं मिल पाए, ताकि इसको 30 लाग रुपए दिये मरिया, तो इससे हमें क्या पता जनता है कि ब्यूर्योक्रिटिक अपैथी, ठीक है, तो एथिक्स में सारी इस्यू आते हैं, कि अगर मतलब यह कोई बहुत बड़ा इंसान होता है, जिसके ट्विटर पे बहुत जादा फॉलोवर्स होते हैं, इसे लोग अपने इनके इनके इंफ्यूंस होते नहीं है, तो इनको पता नहीं चल पाता है कि कि उससे गुजर रहे हैं, और सरकार भी इनके पैसे ताइम पर देती नहीं है, तो लिफ्टिं स्टोंस इंप्रिक्स विदिस फादर फॉर उपीस 400 a day, और लेटर वोकिंग इस was a caretaker at a shelter home for the differeently abled feeding and bathing inmates this is how Rajveer Singh from Cihar Village of Lydhiana who won two gold medals at the 2015 Special Olympics in Los Angeles provided for his family 6 months after Punjab Chief Minister Captain Amrindar Singh promised him help in a video posted on twitter and 5 years after he won his medals in cycling, Rajveer who suffered from an intellectual disability due to a brain related ailment, died at Christian Medical College and hospital Lydhiana Wednesday after being on ventilator support. तो basically इसका cash price 30 लाग रुपे था, rupees 15 for each medal जो की promise किया था भाई शे रोमनी अकाली दल, BJP government ने 2015 में वो आस तक उसके पास नहीं पहुचा और उसके पैनेरी में मर गया मतलब उसको इस पैसे भी नहीं थे, तो इसे bureaucratic empathy का एक example मिलता हमें हम आगे चलते हैं यहाँ पर after blocking Trump, तो basically यह article इस पर जैसे Twitter, Facebook सब ने Trump को block कर दिया है तो क्या वो उनकी freedom of speech को violate कर रहा है Trump की, या फिर कोई ऐसा precedent set कर दे रहा है कि आगे कुछ भी वोईलन्स या फिर hate speech होगी तो उसको block कर दिया जाएगा तो basically author ने इसको ही intricacies को deal किया है, तो हम देखते हैं क्या क्या बोला गया है author के द्वारब the platform's decision have been criticized, जो Facebook और Twitter ने किया Trump को ban करके bar from using Facebook and Twitter तो उस decision को criticized किया गया है, broadly critics argue that social media companies should not censor a president or make what conservatives see as politically biased decisions about speech, basically critics ने ये बोला कि social media companies को censor नहीं करना चाहिए एक president को जो sitting president है, इंडिया में भी लोगों ने काफी इसको वो किया था, condemned किया था कि ऐसे नहीं करना चाहिए the latter claim wrongly assumes that all ideological conservative speech is the same as harmful speech, Trump could have stopped at expressing dissatisfaction about the electoral outcome लेकिन basically author का ये बोलना है कि Trump को नहीं बार किया जाता, अगर वो electoral outcome से dissatisfaction जाता आते बस वहां तक ये रुख जाते लेकिन नहीं उन्होंने क्या किया, ऐसी बाते बोली जैसे election was stolen, calling for action, तो इसे कहके उन्होंने violence को incite किया this took his speech beyond the realm of political opinion into the realm of incitement तो the fact that Trump is the head of the state does mean that his incitement of violence needs to be treated differently तो ऐसा नहीं है कि Trump अगर head of state है तो उन्हें incitement of violence अलग तरीके से treat होना जाए social media would have enabled and amplified the incitement to violence through their platforms if they did not act to restrict the circulation of Trump's speech giving the connection between the words and the violence तो author नहें बोला अगर कोई चीज जल्दी होनी चीज़े तो basically यह होनी चाहिए थी कि social media को अपनी policies इंसारी चीज़ों के लिए clear रखनी चाहिए तो basically author support करी ठीक क्यों से बाहर कर दिया although social media companies are private companies they have a disproportionate impact on populations around the world बहले यह private companies होती है पर इनका बहुत जादा impact होता on populations of the world platforms ought to follow international human rights तो basically उनका भी यह कहना है जो UN में हैं David का है उनका यह कहना है कि जो platform में उनको भी international human rights को follow करना पड़ता है तो कोई ऐसी चीज जो human rights को violate करती है तो social media को एक step आगे बढ़कर इन सब को रोकने की ज़रूरत है तो social media companies accept that they must take steps to ensure that they do not facilitate tragically extreme harm such as the Rohingya genocide in Myanmar जैसे Rohingya genocide Myanmar में हुआ तो वहां पर भी इसको एक step आगे बढ़कर रोकना चाहिए था क्योंकि सारी चीज़ों होती तो Facebook या Twitter के थ्रूर ही circulate है However, they also act as a social media के बहुत ज़्यादा importance भी है जैसे social media एक democracy को enhance करने में यूज होती है If they refuse to host conversations about the COVID-19 virus जैसे COVID-19 के बार में सारी information हमें थ्रूर सोचल मीडिया मिली Vaccines, Abortion, Kashmir, LGBTQ, rights of marital rape, the public debate that drives democracy would suffer तो ये सारी जो भी debate होती है थ्रूर सोचल मीडिया भी होती है तो अगर सोचल मीडिया को हटा दिया जाए तो ये सारी चीज़ों सफर करेंगी We usually use constitutional codes for this delicate balancing of freedom of expression with reasonable restrictions and the companies are now building alternative system तो basically हमें भी constitution में दिया गया है fundamental right के थूफ, freedom of expression लेकिन उसमें भी कुछ reasonable restrictions है तो ऐसे ही social media companies में भी कुछ reasonable restrictions होने चाहिए कि आपकी speech किसी volumes को insight ना करें तो इसलिए जो companies वो नया alternative system built करेंगी जैसे कि Facebook oversight board वो basically यह देखे कि जो reasonable restrictions होनी चाहिए क्या उसका धिवान रखा चाहरा है लोगों के दुवारा A citizen journalist of whistleblower in a country without a functional free press may have no other way to reach wide audience if deprived of social media तो basically हमें यह कहना है जो citizen journalist है यह whistleblower है उसके पास तो कोई और जरिया नहीं होता लोगों तक पहुशने का तो basically उसका जरिया क्या होता social media लेकिन जो Trump है उसके पास सिर्फ social media उसका जरिया नहीं यह बात करने का उसके पास mass media भी है तो उसका freedom of expression उस तरीके से effect नहीं है जैसे किसी normal farmer और whistleblower का होता अगर उन्हें deep platform किया जाता तो basically author कह रहा है कि अगर Trump को deflood from कर दिया गया तो ऐसा नहीं कि उसकी freedom of expression खतर में आ गया क्योंकि उनके पास वैसे भी mass media है जो कि उनकी बाते पहुचा देगी लोगों तक ठीक है लेकिन अगर किसी normal इंसान journalist, farmer, whistleblower को अगर उसको कर दिया जाता तो वो अपनी बाते नहीं पहुचा पाता लोगों तक तो with the same content, an influential speaker is much more likely to actually incite violence तो basically author ने बोला है, एक influential speaker जादा likely होता है कि वो violence को incite करे therefore incitement by a head of a state is more dangerous than incitement by a powerless ordinary individual this is significant given that social media platforms are clear that they will act to remove incitement to violence from their platforms especially when there is a real danger that violence will ensue तो basically author ने बोला है, सही किया गया है, अगर ऐसा लग रहा है कि एक real danger है violence हो सकता है, तो platform से उन लोगों के D platform कर देना चाहिए a powerful leader can persuade his followers that it is acceptable and even right test to engage in violence if this leader controls the law and order of machinery, this creates a sense of impunity in those working for the violence अभी यहां पर author ने क्या बोला है what happens the next time a world leader incites violence on these platforms तो facebook ने तो facebook ने अपना reason दिया ने तो facebook ने उसमें एक loophole छोड़ दिया ठीक है it has left itself whom to do so, तेंकि twitter तुरंत उसे D platform करेगा है यह से twitter की policies की दौरा पता चलता है, but it is not clear what counts as enough incitement लेकिन twitter की जो है policies उसमें वेगने से कि क्या चीज होगी कि उसको मान लिया जाएगा जिसकी रोक देना चीज़ अब speech circulate हो रही हो जिसकी वैसे violence हो सकता है they need clear policies in which they commit to a consistent refusal to help head of state inside violence आपको बताओ कि special marriage act 1954 का जो है उसमें couples को mandatory बोला जाता है basically इस act के दौरा inter-religious couples शादी करते हैं तो इसमें mandatory था कि 30 day आपको public notice लगाना पड़ेगा अगर आप शादी करना चाहते हैं तो अलावाद High Court ने basically यह बोला है कि इससे privacy का हनन होता है और यह privacy के against है इसलिए जो यह notice लगाना है mandatory नहीं है अगर लोग अपने frival पे लगाना चाहते हैं लगवा सकते हैं वरना ऐसी कोई जरूरत नहीं है ठीक है तो यह news मुझे आपको बताने की बस यहां पर shine the light तो बेसिकली आपने गोला है कि vaccine में transparency होना बहुत जरूरी है misinformation नहीं फैलनी चाहिए जैसे हमने देखा था जब COVID-19 pandemic शुरू हुआ था तो बहुत ज़्यादा misinformation फैल रही थी ठीक है यहां था कि एरान में काफी लोगों कैसे लागा कि methanol अगर वो consume कर लेंगे तो उनको COVID-19 नहीं होगा जिसकी विसे बहुत ज़्यादा लोग मर गए तो early in the COVID-19 pandemic hundreds of people died in एरान after consuming toxic methanol ironically believing that it could cure them of the disease ठीक है तो world health organization इस चीज के लिए pandemic में एक word उन्होंने इजाद किया था जिसका नम था infodemic infodemic का मतलब इतनी ज्यादा information है कि आपको पता ही नी चल पा रहा है कि कौन सी सही information है कौन सी गलत information है तो misinformation वैसे ही mass immunization programs के दौरा भी flow होगी ठीक है जिसकी वैसे बहुत सारे लोगों की जान खत्रे में आ सकती है जैसे कि अभी हम देख रहे हैं जैसे COVID vaccine रोल अग इंप्लांट की जारी है information steal करने के लिए तो as the prospect of the vaccine become more real अब जैसे पुछ vaccines MRN ने technology यूज कर रहे है तो social media पर ऐसे claims आगे हैं कि इनसे आपका DNA alter हो जाएगा तो अधर में गला है इस सारी misinformation है इनको counter करने के ज़रूरत है with consistent and transparent sharing of science-based information about the vaccine in a language और ऐसी language में हमें science-based information logo तक पहच सच जानने का अधिकार है लोगों को जानने का अधिकार है कि vaccine में क्या है कैसे administer किया चाहेगा इनके body में work कैसे करेगी क्या reaction or side effects होंगे अगर कोई भी होंगे तो ठीक है तो basically हमें लोगों तक सारी information पहुंचा है तो आपकानी किसी भी misinformation भी बिलीव ना करें तो the COVID-19 inoculation drive is likely to involve the administration of more than one dose of the vaccine ठीक है तो basically यह one-off event नहीं एक बार आना है इंसान के तो दुबारा पिर से आना है जब तक उसकी immunity development हो जाए तो basically two doses देनी है तो safety of the door of the journey for the first set of vaccinated people तो basically author नहीं बोला है जो four set of vaccinated people होंगे अगर वो अपना experience social media पर शेयर करें अधर platform पर शेयर करें तो millions of others का decisions और effect होगा मैं आपको अभी इंडोनेशय के बार में बताऊंगे कि इंडोनेशय अपी vaccine drive कैसे शुरू कर रहा है तो आपको इस बात का मतलब बहुत जादा सामझ आएगा कि कैसे लोग अगर अपने experience social media प्लैटपार्म पर शेयर करेंगे तो और ज्यादा लोग इंकरेज होंगी कि हाँ हम भी वेक्सिन के रहे हैं से कोई दिक्कत नहीं हो रही है तो इस जोर्णी इवन इस बिफोर इट बिकेंस फिल्हाइब मैंई टेच पॉइंस पॉइंस पर प्रेडिबल इंफरमेशन विच कांट बीडन सॉली वाइद गोवर्मेंट का ही काम नही तो बेसिकली ये बोला है ओथर ने कि हमें सोसाइटी बेस्ट अप्रोच की तरफ जाना है अगर हम वेक्सिन के राइव को सक्सीड कराना चाहते हैं The government should emphasize in its messaging that to go or not to go Basically author ने बोला है कि government अपने इस message पर emphasize करेगी COVID vaccine लेना नहीं लेना किसी इंसान का voluntary decision होना चाहिए ठीक है तो वो उसकी responsible choice है कि वो लेना चाहता है कि नहीं लेना चाहता है That one has to take the interest of one's health and that of their family To present the decision as a responsible choice and not as an imposition Will effectively kill the motivation of many rumour bongers Basically author ने बता है कि polio जब polio हुआ था तो उस से में कैसे country लडा था So countries victory over polio owes much to co-opting community leaders So basically community leaders, civil society, organization, religious heads Here religious heads को भी बहुत अच्छा रोल होता है कि लोग religious heads को बहुत जादा follow करते है So religious heads जैसा बोलता है लोग उसी तरफ tilt हो जाते है For example Christian में जैसे इसमें कुछ abortion का कुछ use किया गया है वैक्सीन में To Christian में Christianality में abortion को गलत माना जाता है लेकिन एक बहुन के religious head ने बहुल दिया कि हाँ इस vaccine को अपले सकते है To Christian पीस vaccine को ले रहे हैं So many of them enjoy high trust and credibility among people and have the unique ability to turn scientific message into a contextually relevant information अब जैसे जो लेमाज हैं Muslims में वो बोल रहे हैं कि वैक्सीन में पिक कजलेटन यूस किया गया है तो उसको नहीं लेने ही चाहिए तो ऐसे religious head बहुत important होते है Well some religious leader could be sources of misinformation कुछ religious leader sources of misinformation हो सब्सक्राइब लेकिन हम देख रहे हैं बहुत ज़्याद religious leader आजकल progressive की तरफ जा रहे है scientific or rational thinking की तरफ जा रहे है तो such non-state actors should be involved in an alliance that can help in social mobilization for covid vaccination ठीक है तो हम ऐसे non-state actors को use कर सकते हैं covid vaccination के उसमें Scientist or vaccine experts के proactive role होना चाहिए in shaping the attitude of people Industrial houses should become partners in disseminating scientist information Government at the center and the state level वो अच्छा काम कर रहा है Colts and facilities बनाने के लिए एक army और vaccinators को train कर रहा है तो तो the leadership in the country will have to rise above the political and ideological difference तो basically author ने ये बोला है जो leadership in country को उसके अपने political and ideological differences सो उपर उठके आना चाहिए जो national response होना है mass vaccination drive को वो rare opportunity for political leaders across party lines to close ranks and demonstrate that on issues pertaining to people's health, test and united तो basically ये विक्ट्री अगर हमारी mass vaccination drive अच्छी तो ये विक्ट्री सिर्फ अगिन सा pandemic भी नहीं है but for democracy as well ये आर्टिकल ब्रोकर नहीं है पर इसमें कुछ बाते हैं जो मैं आपको बता देती हूँ basically एक report publish की गई है जिसका नाम है Britain's future foreign policy after Brexit इस report का नाम है Global Britain Global Broker ठीक है तो यहां पर उसने अपना shift थोड़ा non-european countries की तरफ बढ़ाया है Global Britain को बनाने के लिए वहां पर उसने चार countries को categorize किया as the difficult four countries जिसमें एक इंडिया का नाम भी लिग दिया है तो alongside Russia, Turkey and Saudi Arabia, India is classed as one of the difficult four countries designed to count among the UK's rivals or awkward counterparts, so basically UK rival में इसको रखा गया है difficult four countries है तो author ने बोला, first it is clear that the reports move of labeling India difficult basically यह author ने बोला, यह जो European है यह जो British है, इनका एक mindset है कि यह हमेशे hierarchy में उपर ही रहने चाहिए तभी और भी countries आगे बाटतें तो इनको अच्छा नहीं लगता है इसलिए ने इन्डिया को difficult बोला है कि इन्डिया भी hierarchy में rise कर रहा है तो first it is clear that the report's move of labeling the difficult is bound up to quite specific ideas about status and hierarchy in the world politics ठीक है पहली बाट, the report does author place of India and other countries in a different normative universe to the liberal west and then confess unequal status upon them तो basically जो report है उसमें इन्डिया को liberal west से normative से अलग रखा गया तो basically वो पहले ही उनके उपर इंडिया के उपर unequal status लगा रहा है दूसरा ये बहुत ही political की report में note कि कैसे Hindu nationalism बहुत जादा बढ़ गया है इंडिया में और Muslims के rights को बहुत demean किया जा रहा है other minority religions के rights को कम किया जा रहा है तो majoritarianism का हो गया है, secular democratic इंडिया खत्रे में anyone keen to see an end to the inequalities of a contemporary hierarchical world order ऐसा उस report में रहा है predictably the report advocates that the UK moved to support democracies in the Asia Pacific region और यहादा के report में यह भी लिख़े है कि UK Asia Pacific region में democracies को support करेगा जो China को counter करने के लिए लेकिन ये नहीं उसमें इंडिया को बोला है कि India is a reluctant supporter of liberal democracy ठीक है और India बहुत envivalent about human rights abuses within the nether states and possesses a long and consistent record of resisting being quarreled into a western camp ये ये बोल रहे है कि human rights abuses करता है India human rights abuses के against नहीं बोलता है जोने नहीं खोद इतने जादे human rights abuses किया है तो India is a reluctant supporter of liberal democracy is ambivalent about human rights abuses within other states तो अगर other states में होते है human rights abuses तो India basically ambivalent है वो बिल्कुल भी extrovert नहीं है उस रगलेटर तो ये खास important नहीं है तो basically author ने बोला है कि India कैसे उसको counter कर सकता है जो Britain's उस था उसके बारे में तो author ने बोला है इस report से हमें ये समझाता है कि जो India की importance है to the UK for inescapable and it is clear that no nation today can move forward without factoring in India तो कोई भी nation बिना India को factor किया आगे नहीं बढ़ सकता है तर next two years will see India move into a critical period of high profile international activity अब जैसे कि हम देखने हैं अगले दो साल में इंडिया बहुत आगे बढ़ने वाला है UN Security Council में भी इंडिया एक member है और 2023 G20 Summit को भी इंडिया host करेगा तो basically अब इंडिया का समय आ गया है तो अब देखते हैं इंडिया कौन से reforms में इंडियान देता है और international global order में अपनी ये पहचान बनाता है हम आगे चलते है यहां पर कुछ भी इंपॉर्टन ही है basically इस इंडिया बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है female labor force participation rate तो the economic review attributed the increase in women's participation in economic activities to increase in self employment and casual labor तो basically ये मनरेका की वज़ए से आयान कली अर्बर employment guarantee scheme की वज़ए से जो कि बेसिकली गेरला में चलती हो कि उसकी वज़ए से सब इतना ज़्यादा बढ़ गया है ठीक है तो ये सब आपको पता होना चाहिए female labor force participation कितना ज़्यादा बढ़ गया है इसमें बस जेनरल गाइडलाइन से की कौन vaccination ले सकता है कौन नहीं ले सकता है जैसे की vaccination सिर्फ 18 साल से उपर के लोग ही ले सकते हैं अगर आप एक कंपनी के वैक्सीन ले रहे हैं तो दूसरे डोस भी आपको इसी कंपनी के वैक्सीन का लेना है ठीक है वैक्सीन उनको देने में थोड़ा कॉशन रखना है जिनके पास जिनको ब्लीडिंग या कोईगूलेशन डिसॉर्डर इस्यूज होते हैं जैसे ही मोफीलिया एक्लॉटिंग फेक्टर यह सारी दिखकत है वैक्सीनेशन अगर फ्रोज हो गई तो फिर वह यूज नहीं हो सकती है तो अब यहां से में क्या पता चल रहा है कि सोशल मीडिया की वैसे इसमें फेक न्यूस हो रही है कि कभी-कभी सब कुछ इसमें बंद करना पढ़ जा रहा है तो यही एक एंड ऑप्शन बचा है क्य इसलिए सॉष्चा फोलस ही ऐं से वह हो फोके लगाए ऐस पहले जाने का सौइए तो इसमें नियूस होकोई बंद फॉल्ट करने के लिए अरब जैसे यह कोई रफी औह भी आहमाद है इसकी 50 मिलीन फौलोव us Instagram पे तो बेसिकली इसको वैक्सिन सबसे पहले लगाई जारी है ताकि यह अपने फेस्बूक इंस्टाग्राम पे डाले और और ज्यादा लोग आएं तो देर हैस बिन स्केप्टिजम इन इंडोनेशन अराउंड सेफ्टी इन एफिकेसी वाक्सिन सेंड वेदर देर अलाओ दे इसलाम तो अब इंडोनेशन से अरमंग टॉप ग्लोबल यूजर्स ऑफ सोचल मीडिया अब पेग पेंटिंग मिली है जो कि मानी जारी कि वोट्स की ओल्लिस के लिए इंशॉर्स तो यह इंशॉर्स इसले ले रही है ताकि जब यह क्लिनिकल ट्राइब करेंगी तो अगर किसी भी जो इनसान उसको कोई भी दिक्कत आगए और वो कुछ भी क्लेम करेंगा तो उसके लिए बेसिकल इंशॉर्स ले दिए तो पॉलिशी कवर्स सीरेस एड करेंगे तो उसको भी CSR केंदर काउंट कर लिया जाएगा तो जो भी कंपनी जिनके नेट वर्फ पांसो करोड से जादा है और नेट प्रॉफित पांच करोड से जादा तो उनको लगबग जो पिछले तीन साल का अपने दो परचल का प्रॉफित किसी भी ऐसे CSR तो अब उसमें कोविद नाइटीन वेक्सिनेशन प्रोगाम के लिए अगर आप करोगे कैंपें तो उसको में इंफ्लूट कर लिए गाए तो तो टोड़े थैंक्यों आपनाइस टी इप लाइक दावीडियो देन प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब